Hold me close till I get up. Time is barely.
अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी कि अगर आपका अकाउंट पुराना है या नया है, आप अपने अकाउंट में स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर किस तरह से ले सकते हैं। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था आपको अपनी पब्लिक प्रोफाइल को बिजनेस में अपग्रेड करना है। अपग्रेड करने के बाद आपको सब फीचर मिल जाते थे, स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर नहीं मिलता था। लेकिन अगर अब आप दोबारा अपग्रेड करेंगे उसको जिस तरीके से मैं बता रही हूँ उस तरीके से, तो आपको स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर भी मिलेगा, इनसाइट भी आप देख सकते हैं, पब्लिक प्रोफाइल पे स्टोरी भी अपलोड कर सकते हैं। सो गाइस, इस मेथड को फॉलो करने से पहले आपका जो अकाउंट है उसकी जो पब्लिक प्रोफाइल है वो नॉर्मल होनी चाहिए, वो बिजनेस बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। तो फिर अगर नॉर्मल अगर आपकी पब्लिक प्रोफाइल है, आप उसको फॉलो करते हुए प्रोसीजर को अपनी जो पब्लिक प्रोफाइल है उसको बिजनेस में अपग्रेड करेंगे। बिजनेस में अपग्रेड करने के बाद आपको creator account का हर फीचर मिल जाएगा। मैंने खुद अपने अकाउंट अपग्रेड किए हैं, तो उस वक्त मैंने रिकॉर्डिंग नहीं की थी क्योंकि मुझे नहीं पता था कि मैं सक्सेसफुल हो सकूँगी क्या ये नहीं। तो इस वजह से जिस अकाउंट को मैंने रिकॉर्ड किया आज मैं उसका स्क्रीनशॉट और स्क्रीन रिकॉर्डिंग सब कुछ आपके साथ शेयर करूंगी। सो गाइस, मैंने नए अकाउंट भी अपग्रेड किए हैं, मैंने पुराने भी किए हैं। पहले मैं आपको सब वो अकाउंट्स की डिटेल दिखाती हूँ जो मैंने अपग्रेड किए हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर क्लियर करती चलूँ, जब मैंने अपना पुराना अकाउंट जो मैंने सो-, 2016 में क्रिएट किया था वो अपग्रेड किया, तो उसके आधे घंटे तक मेरे पास पब्लिक प्रोफाइल शो नहीं हो रही थी मेरी snapchat ऐप में। अगर मैं उसको क्रोम पर देख रही थी मुझे वहाँ पर पब्लिक प्रोफाइल शो हो रही थी, लेकिन जैसे ही मैंने ऐप ओपन की तो मुझे लगा मेरी पब्लिक प्रोफाइल रिमूव हो गई है, अब इसका कुछ भी नहीं हो सकता, मैंने उसको वहीं पर छोड़ दिया। लेकिन आधे घंटे बाद मैंने अपनी snapchat ओपन की ऐप, उसमें मैंने देखा मेरी पब्लिक प्रोफाइल भी आ गई थी, पब्लिक स्टोरी भी मैं अपलोड कर सकती थी और मुझे स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर भी मिल गया था। सो मेरी एक और सब्सक्राइबर हैं साउथ अफ्रीका से, उनकी जब मैंने अपग्रेड की तो वो उनकी पब्लिक प्रोफाइल 4 घंटे बाद उनको शो हुई। सो गाइज़, इस तरह आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये हो जाता है क्योंकि अपग्रेड होने में टाइम लगता है, इसकी वजह से आपको अपने अकाउंट में पब्लिक प्रोफाइल नज़र नहीं आती। लेकिन कुछ केसेस में ऐसा होता है कि फ़ौरन से आपका अकाउंट अगले 5 मिनट में अपग्रेड भी हो जाता है और आपको सारे क्रिएटर फीचर भी मिल जाते हैं। गाइस, जो अपग्रेड करने का तरीका मैं बता रही हूँ, इस अकाउंट से आप इजीली स्पॉटलाइट पे अर्निंग कर सकेंगे। जो जो तरीके हैं snapchat पे इजीली आप अर्न कर सकते हैं। लेकिन कुछ लोग जो कहते हैं कि हमने snapchat प्लस की सब्सक्रिप्शन ले रही थी, अब हमारे स्पॉटलाइट पे व्यूज़ अच्छे नहीं आ रहे, आप हमें बताएं हम क्या करें। ये आपके दिमाग की एक टेंशन है जो आप लोग कुछ भी परचेज़ करते हैं आप सोच लेते हैं इसका इफेक्ट स्पॉटलाइट पे पड़ेगा, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं होता। ये बिजनेस अकाउंट है, बिजनेस अकाउंट एलिजिबल है स्पॉटलाइट की अर्निंग के लिए।
मेरे दो अकाउंट हैं जो कि बहुत पुराने हैं। पहले मैं आपको वो शो करवाती हूँ कि मैंने जब वो अपग्रेड किए थे तो मुझे उसमें हर फीचर देखने को मिला है। उसके बाद लास्ट में मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी कि किस तरह से आपने इसको अपग्रेड करके स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर हासिल करना है। सो गाइज़, ये है मेरा 2016 का अकाउंट। तो आप लोग जो मुझे मैसेज करते हैं snapchat पे, उनको मालूम होगा कि मेरे पास ना तो पब्लिक प्रोफाइल थी और ना ही मैं यहाँ पे स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर यूज़ कर सकती थी। बेल आइकॉन पे प्रेस करेंगे, ये देख सकते हैं सारे स्टोरी रिप्लाईज़ मुझे यहाँ पर रिसीव हो रहे हैं। और अगर हम इसकी सेटिंग में जाएँ तो हम यहाँ पर देख सकते हैं, अब आप यहाँ पर देख सकते हो ये स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर भी मुझे यहाँ पर मिल गया है। सो गाइज़, ये मेरे अकाउंट 2020 में क्रिएट किया था। आप यहाँ पर देख सकते हो स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर इसमें भी है, लेकिन ये अकाउंट मैं ना तो यूज़ करती हूँ। सो अब मैं आपको दिखा देती हूँ, ये आप देख सकते हैं फर्स्ट दिसंबर 2020 में मैंने ये क्रिएट किया था और मैं इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती। पब्लिक प्रोफाइल पे चले जाएं, 6000 यहाँ पर सब्सक्राइबर हैं। आप यहाँ पर से देख सकते हैं इनसाइट वगैरह सब कुछ। सो ये मैंने भी उसी दिन अपग्रेड किया था जब मैंने अपना पुराना वाला अपग्रेड किया था। तो मैं यूज़ नहीं करती थी, लेकिन मैं ट्राई करना चाह रही थी क्या अपग्रेड करने से स्टोरी रिप्लाईज मिल जाता है, तो बिल्कुल मिल जाता है। सो गाइज़, अब मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ कि आपने किस तरह से अपनी नॉर्मल पब्लिक प्रोफाइल को अपग्रेड करना है बिज़नेस में। उसके बाद आपके पास creator account का हर फीचर आपको मिल जाएगा। ये है अकाउंट मेरी एक साउथ अफ्रीका की सब्सक्राइबर, इन्होंने अपग्रेड करने के लिए अपना अकाउंट मुझे दिया है क्योंकि इनसे नहीं हो रहा था। आप यहाँ पर देख सकते हो इन्होंने अकाउंट बनाया है 2017 में। अगर हम इनकी पब्लिक प्रोफाइल को देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अभी मैं इनके अकाउंट को अपग्रेड करने लगी हूँ, उसके बाद आपको मैं यहाँ पर दिखाऊंगी, आपको स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपने क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है, business dot snapchat dot com पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने अकाउंट का यूज़र नेम यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद अपना आपको यहाँ पर पासवर्ड एंटर करना है। पासवर्ड आप जैसे ही एंटर करेंगे देन आपने इसको लॉगिन कर लेना है यहाँ पर। अब लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और ये सब कुछ आप मोबाइल में कर सकते हैं। सबसे टॉप पर आप देख सकते हैं ओपन आप बिजनेस अकाउंट, आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। कंफर्म बिजनेस नेम में आप अपने snapchat का यूज़र नेम एंटर कर देंगे। उसके बाद कंफर्मेशन बिजनेस ईमेल में आपकी जो भी snapchat की ईमेल एड्रेस है आप वो यहाँ पर एंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे चेक बॉक्स लगाएंगे। क्रिएट आप बिजनेस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी प्रोफाइल है अपग्रेड हो जाएगी। देन आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आएगा, आप लेटर पर क्लिक कर देंगे। इसके अलावा आपने यहाँ पर कुछ भी नहीं करना। आप टॉप साइड कॉर्नर पर देख रहे होंगे जहाँ आपकी बिटमोजी है, यहाँ पर साइन आउट का बटन आपको देखने को मिलेगा। जस्ट वहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ से साइन आउट हो जाएं ईजीली। देन आप बैक पर जाएंगे, आप अपनी ऐप को ओपन करेंगे जहाँ पे आपका अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है snapchat में। अब देखें, मैं यहाँ पे जैसे ही इनका अकाउंट लॉगिन किया, आप यहाँ पर देख सकते हो फ़ौरन से इनका अकाउंट creator account में अपग्रेड हो गया। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे आपने क्लिक करना है, देन आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। अब मैं आपको इनकी पब्लिक प्रोफाइल दिखा देती हूँ। आप देखोगे यहाँ पर अब पब्लिक स्टोरी भी अपलोड हो सकती है, इनसाइट भी देखने को मिल सकती है। इसके अलावा सेटिंग में जाऊंगी, मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगी इनको स्टोरी रिप्लाईज़ का फीचर भी मिल गया है। सो गाइस, इस तरह से आप अपने अकाउंट को अपग्रेड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी पब्लिक प्रोफाइल ऑलरेडी बिजनेस में है तो पहले आप उसको नॉर्मल पे लेकर आएँ, फिर आने के बाद यहाँ पर आप उसको अपग्रेड करेंगे बिजनेस में। गाइस, इस तरीके से आप अपनी पब्लिक प्रोफाइल को बिजनेस में अपग्रेड करने के बाद creator account का हर फीचर हासिल कर सकते हैं। आपके सामने ही मैंने आपको अपने अकाउंट भी दिखाए जो आज मैंने अपग्रेड किए, मैंने आपको उसकी रिकॉर्डिंग भी दिखाई। अपग्रेड करने के बाद गाइस आपके सब्सक्राइबर सेम वैसे रहेंगे, आपकी जो भी पब्लिक प्रोफाइल पे वीडियो है उस पे जितने व्यूज़ हैं स्पॉटलाइट की वीडियो, वो सब कुछ सेम वैसे ही रहेगा, किसी में भी कोई भी कमी नहीं आएगी। आप अपग्रेड iPhone में भी कर सकते हैं, आप android में भी कर सकते हैं। इस वीडियो को फॉलो करने के बाद भी अगर आपका अकाउंट अपग्रेड नहीं हो रहा और अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम या snapchat पे मैसेज किया तो याद रखना मैं आपसे चार्ज करूंगी, बिना चार्ज किए मैं कोई काम नहीं करूंगी, क्योंकि ये वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाई है ताकि इस वीडियो को देखते हुए आप अपने अकाउंट को खुद ही चार्ज कर लो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ ये डिस्कस करूंगी कि ज़ीरो सब्सक्राइबर के साथ आप स्टोरी रिप्लाईज का फीचर एक न्यू अकाउंट में भी किस तरह से ले सकते हैं। आई होप कि इस वीडियो में जितना भी कंसर्न था आपका, मैंने हर चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया है। अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द मिलूंगी आपके साथ एक और अच्छी वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।